हलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नहीं वीडियो में आज हम आपके लिए लेगर आए हैं सैमसंग का कनवेटेबल डबल डूर जो कि आता है 385 लिटर कापैसिटी में वीडियो में आगे बात करेंगे इस फ्रिज के सारे फीचर्स के बारे में कैसा ये फ्रिज है और क्या-क्या अलग है अधर ब्रांट्स के कनवेटेबल से तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं फिजिकल वीव में अगर हम एक्स्टीर की बात कर रहें सबसे पहpled यहाँपे सामने की तरफ आपको अग्लॉसी फिनिच देखने मिल जाती है जो कि मेटयलिक स्टीट में आता है वट यह कोई प्रिंट है यह प्रॉपर स्टीट वहता ऊपका कभी ग्लॉस में होता इसमें आपका gloss finish आती है उपर की तरफ लिखा है Samsung Global No.1 selling refrigerator brand चीक है उसके बाद यहां पर लिखा है Convertible 5-in-1 आपको zoom करके देखा है तो यह यह आपको Convertible 5-in-1 लिखा है यह QR code इसको scan करने के बाद आप इस fridge के बारे में और जादा knowledge ले सकते हो यह वाला QR code मैं आपको वीडियो में साइड में भी दे दूँगा आप screenshot लेके इसका scan कर सकते हो okay सामने की तरफ आपको एक काफी अच्छी सी display देखने के मिल जाती है जहां पर आपको temperature adjust करने के option मिलते हैं और आपके fridge को convert करने के लिए अलग-अलग modes दिये जाते जो कि आप यहीं से कर पाऊगे fridge का temperature, freezer का temperature जैसे जैसे आप इसको update करोगे वैसे वैसे आपको यह convert होता चल जाएगा यहाँ पर आपका लिखा है freezer power freeze ठीक है ना इसको आप 3 seconds के लिए प्रेस करोगे तो आपके power बढ़ जाएगी यहाँ पर लिखा है freezer convert 3 seconds के लिए प्रेस करेंगे तो आपका freezer है वह freeze में convert हो जाएगा उसके बाद लिखा है fridge power cool अगर आप इसको 3 seconds के लिए प्रेस करेंगे तो फ्रेज की जो पावर है वह और ज्यादा increase हो जाएगी मतलब और enhance हो जाएगी twin cooling plus का इसमें आपको option देखने के लिए बागि अगर star rating की बात करें तो यह fridge आता है 3 star rating के साथ जो की consume करता है साल का 248 units per year नीचे की तरफ आपको 20 years की compressor warranty देखने को मिल जाएगी उसके बाद साथी साथ आप इसको home inverter से connect कर सकते हो जो की clearly words में लिखा हुआ है कि दो CFL bulb जितना यह बिजले लेगा यह वाला fridge उसके बाद इसमें stabilizer के requirement नहीं होती है क्योंकि यह जो है minimum 100 और maximum 300 वाल्ट पर operate होता है 21 years के reliability के द्वारा इस fridge को मिली है जो की frame samsung अपने fridge में sticker लागा अगर देता है साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ key features है जो की Samsung अपने fridge में दे रहा है सबसे पहला आपको up to 15 days की आपको freshness देखने को भी लेगी fruits and vegetables में six smart sensors लगे हैं for long lasting freshness आपको लंबी cooling के लिए इसमें sensors दिये गए हैं 8640 रुपर आप सेफ करेंगे साल का other brand के मुकाबले up to 31 faster ice making 31% तेजी से यह आपकी ice को making करेगा यहाँ पर लिखा है 70% moisture full refresh यहाँ पर आपको लिखा है 70% आपको जब moisture है वो fresh रहेगा इस fridge के अंदर साथी साथ यहाँ पर आपको 31% faster cooling देखने को मिलेगी फ्रीज एरिया में home inverter so that connect हो ही जाएगा तो यह था एक overview इसके exterior का अब बात करते हैं इसके interior की सबसे पहले मैं आपको इसका freezer दिखाता हूं freezer में जैसे कि आप देख सकते हो काफी बड़ा freezer है और इस बड़े freezer में आपको तीन जगा से duct देखने को मिलेगी पहली तो उपर है जहां से cooling आएगी दूसरी यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक base duct देखने को मिलेगी जिसमें से आपकी ठंडी हवा आती है और इस दरवा gel material होता है जो कि ठंडा होने के बाद freezing हो जाता है और इसका जो temperature रहता है माइनस में चल जाता है लाइट जाने के बाद यही material होता है जो कि आपके freezer में cooling को maintain करके रखता है ठीक है अब बात करते हैं इसके fridge के बारे में जो कुल खरते के साथ ही आपको देखने को मिलेगा सबसे पहले यहाँ पर एक चिलर जहाँ पर आप अपने frozen fruits रख सकते हो meat, fish अगर अंडर अगर भी आप यहाँ पर रख सकते है इसके बाद अगर आप नीचे आते तो नीचे की तरफ आपको दो डग देखने को मिल जाएं जो कि यह वाले अरिया कवर करता है इस एरिया को कवर करने के लिए कोई specific डख नहीं नहीं दी करता है शाथ रहाँ नीचे की तरफ आप देखको तो नीचे की तरफ भी कोई डख निये पूरी बैक साथ क्लिन है यहाँ पर आपको वेज़ बॉक्स मिल जाता है जो कि यह भी चोटे चोटे ग्रिल्स देखने को मिल जाएंगे जो कि Samsung अपने फ्रीज में देता है और यह इसका आइस क्यूब का चेंबर है मतलग इसमें सारी आइस क्यूब जाएंगे जो कि यहां से निकल के उपर फ्रीजर में आ जाएगा दर्वाजे की बात करता है तो दर्वाजे म में कापी कम स्टोरेज मिलिया बेसिकलि अगर मैं किसी भी ब्रांड का डबल डोर रफिजर दर देखता हूं तो वहां पर आपको शेल्स का उफ्सन जादा मिलते हैं और समान रखन करने हैं चीक है तो दोस्तों यह था एक चोटा सा ओवर्विव इस Samsung के सबसे बड़ डबल